Hello everyone, welcome to today's class. दोस्तों आज की इस क्लास में हम बात करेंगे rational numbers के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। Rational numbers के बारे में पढ़ने से पहले हमें एक बार इसको रिमाइंड कर लेते हैं कि नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, होल नंबर्स क्या होते हैं, इन सब के बारे में पहले जान लेते हैं। नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, तो नंबर्स जैसे कि वन, टू, थ्री, फोर ऐसे ऐसे तक के जो इन्फिनिटी तक के जो नंबर्स होते हैं इनको हम लोग नेचुरल नंबर्स बोलते हैं। और कोई भी चीज़ अगर मैं काउंट करना होता है तो हम लोग इसी नंबर्स का यूज करते हैं, इसलिए नेचुरल नंबर्स को हम लोग काउंटिंग नंबर्स के नाम से भी जानते हैं। नेचुरल नंबर समझ गए। अब बात करते हैं कि होल नंबर क्या होता है। तो यह जो नेचुरल नंबर्स लिखी गई है, जो यह नेचुरल नंबर लिखी गई है वन, टू, थ्री, फोर, यह जो नेचुरल नंबर्स लिखी गई हैं इन्फिनिटी तक, यदि इसमें हम लोग जीरो भी इंक्लूड कर दें, यानी कि जीरो से लेकर के जीरो, वन, टू, थ्री ऐसे इन्फिनिटी तक के जो नंबर्स होते हैं इसको हम लोग होल नंबर कहते हैं। यानी कि जीरो से इन्फिनिटी तक के नंबर्स को क्या बोलेंगे, होल नंबर बोलेंगे। आई होप कि आप होल नंबर समझ गए होंगे। अब बात करते हैं इंटीजर्स क्या होता है। इंटीजर्स के फर्स्ट चैप्टर में भी बताया था कि इंटीजर क्या होते हैं, फिर एक बार बताते हैं कि इंटीजर क्या होते हैं। तो जब यह नेचुरल नंबर्स जो है, जो यह नेचुरल नंबर्स है जैसे कि वन, टू, थ्री, फोर ऐसे ऐसे तक के जो इन्फिनिटी तक यह नेचुरल नंबर से वन से लेकर इन्फिनिटी तक, इसमें जब हम जीरो भी इंक्लूड कर देते हैं तो क्या बन जाता है, होल नंबर बन जाता है। यहाँ से यहाँ तक नेचुरल नंबर, लेकिन जैसे ही जीरो इंक्लूड करेंगे तो जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक क्या हो जाएगा, होल नंबर। अब होल नंबर, अब इन सभी नेचुरल नंबर्स को क्या कर दिया जाए कि इनको निगेटिव साइंस में लिख दिया जाए। जैसे कि वन को माइनस वन लिख दे, टू को माइनस टू लिख दे, थ्री को माइनस थ्री लिख दे, फोर को माइनस फोर लिख दे और इन्फिनिटी को माइनस इन्फिनिटी लिख दे, ऐसे ऐसे। तो ये पूरी की पूरी जो कहलाती है नंबर लाइन, ये जो है इसको हम लोग इंटीजर्स बोलेंगे। मतलब इंटीजर क्या होता है, तो जब natural numbers whole natural numbers और उनके निगेटिव साइंस को जीरो के साथ लिख दिया जाए तो उसी को इंटीजर्स कहा जाता है। आई होप कि आप इंटीजर समझ गए होंगे। फिर फ्रैक्शन वाले चैप्टर में भी बताया था कि फ्रैक्शन क्या होते हैं, फिर एक बार यहाँ पे बताते हैं कि देखिए फ्रैक्शन क्या होते हैं। तो एक कोई भी ऐसा नंबर जिसको हम लोग ए बाई बी के फॉर्म में लिख सकें, यानी कोई भी नंबर हो जिसको ए बाई बी के फॉर्म में लिख सकें उसको हम लोग फ्रैक्शन बोलते हैं। लेकिन वहाँ पे कंडीशन ये थी कि यहाँ पे जो ए और ये बी है, यह दोनों को दोनों क्या होने चाहिए, नेचुरल होने चाहिए। क्या होने चाहिए, नेचुरल नंबर होने चाहिए। यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो ए और बी है दोनों को दोनों नेचुरल नंबर होने चाहिए, तभी इसको हम लोग फ्रैक्शन बोलेंगे। जैसे हमने एग्जांपल लिया था वन बाई टू का, और एग्जांपल लिया था फाइव बाई सेवन का, टेन बाई नाइन का। देखिए इन सब में जो न्यूमरेटर है, denominator, numerator denominator, numerator denominator, A B by A by B के फॉर्म में लिखा गया है और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों के दोनों क्या है, नेचुरल नंबर है। यानी कि ऐसा नंबर इसको ए बाई बी के फॉर्म में लिख सके, लेकिन ए और बी दोनों के दोनों नेचुरल नंबर होने चाहिए, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फ्रैक्शन बोलेंगे। आई होप कि आप फ्रैक्शन समझ गए होंगे। तो अब ये, ये पूरी नंबर सिस्टम समझ गए हैं। तो अब बात कर लेते हैं Rational numbers क्या होते हैं। तो रेशनल नंबर भी आप समझ जाएंगे। रेशनल नंबर क्या होता है, तो एक कोई भी नंबर जिसको हम लोग p बाई क्यू के फॉर्म में लिख सके, यानी कि any number which can be written in the form of p by q, यानी कोई भी नंबर जिसको p बाई क्यू के फॉर्म में लिख सके उसे हम लोग रेशनल नंबर बोलेंगे। लेकिन यहाँ पे भी एक कंडीशन होती है, क्या होती है कि क्यू के वा-, क्यू की जो वैल्यू है यह जीरो नहीं होनी चाहिए और पी और क्यू दोनों इंटीजर होना चाहिए। यानी कि रेशनल नंबर में पी और पी और क्यू यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, इन दोनों की जो वैल्यू है यह क्या होनी चाहिए, इंटीजर होनी चाहिए। इंटीजर, इंटीजर यानी कि पी और क्यू की जो वैल्यू होनी चाहिए वो इंटीजर होनी चाहिए और क्यू की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए, उसे ही हम लोग रेशनल नंबर बोलेंगे। जैसे कि one by two, minus seven by five, zero by two लिख दें, फिर से लिख दें कि माइनस वन बाई टू, ये जितने भी यहाँ पे नंबर्स लिखा हूँ, देखिए one by two, minus one by two, zero by two, minus seven by two, ये सभी के सभी क्या है, Rational numbers हैं। क्या है, Rational numbers हैं। देखिए माइनस सेवन क्या है, इंटीजर है, निगेटिव इंटीजर। फाइव क्या है, इंटीजर है, पॉजिटिव इंटीजर। पी और क्यू दोनों के दोनों इंटीजर हैं और पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे गए हैं, क्यू की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है, तो ये क्या है, रेशनल नंबर है। देखिए ये भी पी, ये पी के वैल्यू है जीरो है, क्यू भी क्या है, इंटीजर है, लेकिन यहाँ पे देखिए पी की वैल्यू जीरो हो सकती है, पी की तो वैल्यू जीरो हो सकती है, क्यू की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। देखिए यहाँ पे क्यू की जो जगह पे वो जो है टू, वह जीरो के बराबर नहीं है, न्यूमरेटर जीरो हो सकता है, डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। तो पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा गया है, पी और क्यू दोनों जगह क्या है, इंटीजर है, तो ये क्या हुआ, एक रेशनल नंबर हुआ। तो फिर आप बोलेंगे कि रेशनल नंबर में और फ्रैक्शंस में तब डिफरेंस क्या है, क्या अंतर है? तो अंतर ये है कि यहाँ पे ए बाई बी के फॉर्म में लिख रहे थे, यहाँ पे भी आप पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख रहे हैं, यहाँ तक तो सेम है, लेकिन यहाँ पे अब डिफरेंस ये है कि यहाँ पे ए और बी नेचुरल नंबर्स थे और रेशनल नंबर में क्या होगा कि पी और क्यू जो पी बाई क्यू के फॉर्म में ये इंटीजर होंगे। इंटीजर निगेटिव भी होते हैं और पॉजिटिव भी होते हैं। आई होप कि आप रेशनल नंबर और फ्रैक्शंस में डिफरेंस समझ गए होंगे कि रेशनल नंबर में और फ्रैक्शंस में क्या डिफरेंस होता है।
अब बताइए, यह बोलूँ कि टू रेशनल नंबर है कि नहीं है, तो आप बोलेंगे कि ये तो नेचुरल नंबर है। तो हाँ, ये नेचुरल नंबर है, लेकिन क्या मैं इसको डिवाइड वन कर दूँ तो इसके वैल्यू के ऊपर कोई असर पड़ेगा? तो बोलेंगे नहीं पड़ेगा। तो ये देखिए पी की वैल्यू है और ये किसकी वैल्यू है, ये क्यू की वैल्यू है। तो देखिए पी बाई क्यू के फॉर्म में है, क्यू की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है, तो ये क्या हुआ, रेशनल नंबर होगा। क्या हुआ, रेशनल नंबर। यानी कि आप टू को रेशनल नंबर बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते, तो टू भी रेशनल नंबर है। यानी कि आप एक बात समझ लीजिए कि जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं वो रेशनल नंबर कहलाएंगे। जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं उनको हम लोग रेशनल नंबर बोलेंगे। जितने भी होल नंबर्स हैं होल नंबर्स भी रेशनल नंबर कहलाएंगे। यानी कि देखिए, जैसे बोलूँ कि जीरो, जीरो क्या है, तो जीरो होल नंबर है, जीरो रेशनल नंबर भी है। यानी कि सभी नेचुरल नंबर रेशनल नंबर होंगे, सभी होल नंबर रेशनल नंबर होंगे, सभी इंटीजर्स भी रेशनल नंबर होंगे। देखिए जैसे बोलूँ कि बताइए minus two, minus two rational number है कि नहीं है। सबसे पहले तो आप देखेंगे तो माइनस टू एक क्या है, इंटीजर है। अच्छा ठीक है, इंटीजर है तो मैं इसको डिवाइड कर दे रहा हूँ वन से, तो देखिए ये पी बाई क्यू के फॉर्म में हो गया, क्यू की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है, तो ये रेशनल नंबर हुआ कि नहीं हुआ? तो आप बोल सकते हैं कि नहीं कि माइनस टू भी रेशनल नंबर है। यानी कि सारे इंटीजर्स भी रेशनल नंबर होते हैं, all integers are rational number. फिर से फ्रैक्शंस, तो देखिए फ्रैक्शन में जो जो रखे हैं ऊपर वैल्यू ए और बी की, ये नेचुरल नंबर है और नेचुरल नंबर रेशनल नंबर भी होते हैं। तो ये फाइव बाई सेवन भी क्या है, एक रेशनल नंबर ही है, फाइव भी इंटीजर है, सेवन भी इंटीजर है, तो all fractions are rational number. यानी कि ये सभी के सभी रेशनल नंबर कहलाएंगे, लेकिन सभी के सभी रेशनल नंबर फ्रैक्शन हो यह जरूरी नहीं है। जैसे एग्जांपल में माइनस वन बाई सेवन, यह एक रेशनल नंबर है लेकिन यह फ्रैक्शन नहीं है। यानी कि सारे फ्रैक्शन रेशनल नंबर होंगे लेकिन सारे रेशनल नंबर फ्रैक्शन हो यह जरूरी नहीं है। जैसे एक और एग्जांपल लीजिए, two by seven, two by seven क्या है, एक इंटीजर है। टू बाई सेवन क्या है, एक इंटीजर है। अब यह फ्रैक्शन है कि नहीं है, देखिए टू नेचुरल नंबर है, सेवन भी नेचुरल नंबर है, तो यह फ्रैक्शन भी है, तो नेचुरल यह रेशनल नंबर भी है और यह फ्रैक्शन भी है। तो सारे के सारे रेशनल नंबर फ्रैक्शन हो यह जरूरी नहीं है, लेकिन सारे फ्रैक्शन रेशनल नंबर होंगे। I hope कि आप यह इंट्रोडक्शन समझ गए होंगे, रेशनल नंबर का फ्रैक्शंस के बीच में क्या डिफरेंस है, ये सब के बारे में समझ गए होंगे। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं। चलिए बात करते हैं रेशनल नंबर तो समझ गए क्या होता है। अब बात करते हैं कि पॉजिटिव रेशनल नंबर्स क्या होते हैं और नेगेटिव रेशनल नंबर क्या होते हैं। तो देखिए जब भी कोई भी रेशनल नंबर लिखा गया हो, जब भी जैसे मान लीजिए कि ये एक रेशनल नंबर है कि नहीं, आप बोलेंगे कि है। तो जब भी रेशनल नंबर लिखे गए हो तो इसका अगर मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का साइन सेम है, यानी कि दोनों अगर मैं नेगेटिव है या फिर दोनों को दोनों अगर में पॉजिटिव है तो इसको हम लोग पॉजिटिव रेशनल नंबर बोलेंगे। यानी कि रेशनल पॉजिटिव रेशनल नंबर क्या होंगे, तो एक ऐसा रेशनल नंबर जिसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का साइन सेम हो, यानी कि सेम साइन हो। अगर मैं न्यूमरेटर नेगेटिव है तो डिनोमिनेटर भी नेगेटिव हो, न्यूमरेटर अगर मैंने पॉजिटिव है तो डिनोमिनेटर भी पॉजिटिव हो, तो इसे हम पॉजिटिव रेशनल नंबर बोलेंगे। जैसे बोलिए माइनस सेवन बाई फाइव, ये कैसा रेशनल नंबर है? तो सबसे पहले तो आप ये देखिए कि रेशनल नंबर है कि नहीं है, तो रेशनल नंबर है। अब देखिए कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का साइन सेम है कि अलग अलग है। तो अगर मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का सेम साइन है, यानी कि दोनों अगर मैं नेगेटिव है या फिर दोनों अगर मैं पॉजिटिव है, तो यह पॉजिटिव रेशनल नंबर कहलाएगा। तो दोनों का साइन सेम है तो यह पॉजिटिव रेशनल नंबर होगा। अब बोलूँ कि ten by ten by thirty one यह पॉजिटिव रेशनल नंबर है कि नेगेटिव रेशनल नंबर, तो यह पॉजिटिव रेशनल नंबर है। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का दोनों का साइन क्या है, सेम है, तो सेम साइन होगा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का, तो उसे पॉजिटिव रेशनल नंबर। और नेगेटिव रेशनल नंबर क्या होता है, इसका उल्टा। अगर मैं जो पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखे गए हैं, यानी कि कोई भी रेशनल नंबर जिसका जिसका क्या हो कि वैल्यू अलग अलग हो, मतलब वैल्यू अलग अलग मतलब रेस्ट, पहले ये देखिए कि रेशनल नंबर है कि नहीं है, रेशनल नंबर है। तो अब देखिए कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का साइन सेम है कि अलग अलग है। तो सेम साइन के केस में पॉजिटिव रेशनल नंबर और साइन अगर में अलग अलग होगा तो नेगेटिव रेशनल नंबर। जैसे देखिए माइनस वन बाई सेवन, यह एक नेगेटिव रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि इसका न्यूमरेटर तो नेगेटिव है लेकिन डिनोमिनेटर पॉजिटिव है। बोलो कि वन बाई माइनस एट, तो ये भी क्या है, यह भी एक निगेटिव रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि इसका देखिए डिनोमिनेटर नेगेटिव है और न्यूमरेटर क्या है, पॉजिटिव है। यानी कि ऊपर जो लिखी हुई वैल्यू है, यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की अनलाइक साइन से, अलग अलग साइन से, तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का अगर मैं साइन अलग अलग है तो उसको हम लोग निगेटिव रेशनल नंबर बोलेंगे। आई होप कि आप पॉजिटिव रेशनल नंबर और नेगेटिव रेशनल नंबर समझ गए होंगे। तो चलिए इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए बात करते हैं रेशनल नंबर्स की प्रॉपर्टी के बारे में। सिर्फ दो ही प्रॉपर्टी है। देखिए जैसे मैं यहाँ पे कोई रेशनल नंबर लिख रहा हूँ वन बाई सेवन, तो मैं ऊपर न्यूमरेटर में जिस नंबर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ यदि उसी नंबर से नीचे भी मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये जो वन बाई सेवन की वैल्यू है इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी कि इसके वैल्यू के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये जो टू बाई फोर्टीन है इसके बराबर ही है वैल्यू, यानी कि one by seven two by fourteen के बराबर ही है। मतलब ये हुआ कि आप किसी भी रेशनल नंबर में, मान लीजिए कोई भी rational number P by Q के फॉर्म में लिखी गई है, आप न्यूमरेटर में जिस नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसी नंबर से आप नीचे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसके वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं आएगा। जैसे एग्जांपल में मान लीजिए कि मैं टू बाई फाइव लिख रहा हूँ, ठीक, तो टू बाई फाइव में अगर मैं ये टू बाई फाइव लिखा गया है, यदि इसमें मैं न्यूमरेटर में क्या करूं कि टेन से मल्टीप्लाई कर दूं और नीचे भी टेन से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी कि जिस नंबर से न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर रहा हूं, जिस नंबर से ऊपर मल्टीप्लाई कर रहा हूं, उसी नंबर से अगर मैं नीचे भी मल्टीप्लाई कर दूं तो इसके बाद से जो वैल्यू आएगी ट्वेंटी बाई फिफ्टी, इसके वैल्यू में कोई असर नहीं पड़ेगा। यानी कि अभी भी टू बाई फाइव जो है वह किसके बराबर है, वह ट्वेंटी बाई फिफ्टी के बराबर है, ट्वेंटी बाई फिफ्टी के बराबर है। तो क्या है प्रॉपर्टी नंबर वन, तो आप जिस नंबर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई करें उसी नंबर से डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई करिए, इसके वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। चलिए अब बात करते हैं प्रॉपर्टी नंबर टू के बारे में कि प्रॉपर्टी नंबर टू क्या कहती है। तो प्रॉपर्टी नंबर वन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन की थी, तो यहाँ पे डिवीजन की होगी। यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे एक मान लीजिए कोई Rational Number है, यही वाली Rational Number लिख देता हूँ twenty by fifty, twenty by fifty. तो इसमें यह प्रॉपर्टी कहती है कि आप जिस भी इंटीजर से, यानी कि जिस भी नंबर से न्यूमरेटर में डिवाइड कर रहे हैं, मान लीजिए कि मैं न्यूमरेटर में टेन से डिवाइड कर रहा हूँ, किससे डिवाइड कर रहा हूँ, टेन से, तो आप उसी नंबर से डिनोमिनेटर में भी डिवाइड कर दीजिए। जैसे फिफ्टी से भी क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, फिफ्टी में भी क्या कर दीजिए, टेन से डिवाइड कर दीजिए, तो इसके वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, ट्वेंटी में टेन से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा, और फिफ्टी में टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव आएगा। मतलब क्या हुआ कि अगर मैं कोई rational number p by q के फॉर्म में लिखी गई है, पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखी गई है, तो आप जिस तो, तो आप यहाँ पे p में जिस भी नंबर से आप डिवाइड कर रहे हैं उसी नंबर से आप नीचे भी डिवाइड कर दीजिए, इसके वैल्यू में कोई असर नहीं आएगा, यानी कि अभी भी यह p बाई क्यू ही होगा। आई होप कि आप समझ गए होंगे। यानी कि जो कुछ करना है आप जो न्यूमरेटर में कर रहे हैं वही डिनोमिनेटर में करिए। अगर मैं आप डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में डिवाइड कर रहे हैं तो उसी नंबर से आप डिनोमिनेटर में डिवाइड करिए, अगर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसी नंबर से आप नीचे भी मल्टीप्लाई करिए। आई होप कि आप ये प्रॉपर्टी वन और प्रॉपर्टी टू समझ गए होंगे। तो अब बात आती है कि इस पर क्वेश्चंस कैसे आते हैं। तो इस प्रॉपर्टी वन और प्रॉपर्टी टू पर क्वेश्चंस कैसे आते हैं, देखिए मैं उसको भी अभी समझा देता हूँ। वन और प्रॉपर्टी टू आपको समझ में आएगी होगी क्या कि अगर मैं कोई यहाँ पे प्रॉपर्टी टू है पी बाई क्यू, अगर मैं पी में आप जिस नंबर से डिवाइड कर रहे हैं उसी नंबर से नीचे भी एक क्यू में भी क्या करिए, आप क्यू में भी उसी नंबर से डिवाइड कर दीजिए, इसकी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। अब इस प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन कैसे बनता है, तो जैसे मान लीजिए कि मैं एक Rational Number लिख दिया वन बाई सेवन, तो क्वेश्चन क्या आएगा, आएगा कि write a rational number, write a rational number to its equivalent, या फिर आएगा कि राइट ए Rational Number जिसका जो डिनोमिनेटर हो फोर्टीन आए।
यानी कि आपको एक रेशनल नंबर दे देगा, जैसे वन बाई सेवन यहाँ पे दे दिया है, और पूछेगा कि एक ऐसा रेशनल नंबर बताइए जो इसके इक्विवेलेंट हो लेकिन उसका जो डिनोमिनेटर है वह फोर्टीन होना चाहिए। तो अब देखिए आपका यहाँ पे डिनोमिनेटर कितना है, सेवन है, लेकिन डिनोमिनेटर फोर्टीन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो डिनोमिनेटर क्या होगा, फोर्टीन हो जाएगा। लेकिन जब आप नीचे मल्टीप्लाई करें तो आपको ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो देखिए क्या आएगा हमारी वैल्यू, टू बाई फोर्टीन। तो यही रेशनल नंबर है, यही रेशनल नंबर है टू बाई फोर्टीन जी, जो कि इसके इक्विवेलेंट भी है और जिसका डिनोमिनेटर फोर्टीन के बराबर है। मतलब आई होप कि आप समझ गए होंगे। फिर एक एग्जांपल लिखिए, जैसे वन बाई फाइव आ जाएगा और क्वेश्चन कहेगा कि आप एक ऐसा इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बताइए जिसका डिनो, यानी कि इसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर आपको बताना है जिसका डिनोमिनेटर फिफ्टीन हो। तो आप ही बताइए इसका डिनोमिनेटर फिफ्टीन लाने के लिए, यहाँ पे इसका डिनोमिनेटर पहले से फाइव था, इसका डिनोमिनेटर फिफ्टीन लाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, हमें टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से। तो जैसे इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन हो जाएगा, लेकिन आप नीचे थ्री से मल्टीप्लाई किए हैं तो ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई करिए तो कितना आएगा, ये हो जाएगा थ्री बाई फिफ्टीन है। कितना हो गया, थ्री बाई फिफ्टीन। तो यही जो थ्री बाई फिफ्टीन है, थ्री बाई फिफ्टीन जो है यही क्या है, एक ऐसा इक्विवेलेंट रेशनल नंबर है इसके इक्विवेलेंट रेशनल नंबर है जिसका डिनोमिनेटर फिफ्टीन है। उसी तरह से डिवीजन के केस में आएगा, आपको कोई एक रेशनल नंबर ऐसे दे देगा और बोलेगा कि इसका रेशनल नंबर बता, इसी के इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बताइए जिसका डिनोमिनेटर फाइव हो। तो आप देखिए यहाँ पे फिफ्टी लिखा है, तो इसका डिनोमिनेटर फिफ्टी बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका डिनोमिनेटर तो क्या लिखा है, फिफ्टी लिखा है, इसका डिनोमिनेटर फाइव बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें टेन से डिवाइड करना पड़ेगा। फिफ्टी में टेन से डिवाइड करेंगे तो इसका डिनोमिनेटर फिफ्टी हो जाएगा। लेकिन जब नीचे आप डिवाइड कर रहे हैं तो आप पर ऊपर ऊपर भी आपको ट्वेंटी, ट्वेंटी में भी क्या करना पड़ेगा, टेन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो कितना आ जाएगा, टू बाई टू बाई क्या आ जाएगा, फाइव। यानी कि देखिए जो टू बाई फाइव है ये ट्वेंटी बाई फिफ्टी का एक ऐसा इक्विवेलेंट रेशनल नंबर है जिसका डिनोमिनेटर फाइव है। इसी प्रकार से क्वेश्चन आएगा। फिर मान लीजिए कोई क्वेश्चन दे देगा seventy by seventy by eighty दे दे और बोले कि एक ऐसा इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बताइए, इसका इसी का इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बताइए जिसका जो डिनोमिनेटर वो एट आए। तो आप ही सोचिए यहाँ पे डिनोमिनेटर तो इसका पहले से एटी था, लेकिन इसका डिनोमिनेटर एट बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, नीचे टेन से डिवाइड कर देंगे तो इसका डिनोमिनेटर एट हो जाएगा। लेकिन नीचे आप डिवाइड कर रहे हैं तो आपको ऊपर भी डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि प्रॉपर्टी टू क्या कहती है कि आप जिस नंबर से भी नीचे डिवाइड करते हो उसी नंबर से ऊपर भी आप डिवाइड करिए। तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा ऊपर सेवेंटी में डिवाइड करेंगे टेन से तो सेवन और एटी में करेंगे तो एट, तो सेवन बाई एट। तो सेवन बाई एट एक ऐसा इक्विवेलेंट रेशनल नंबर है इसके कि जिसका डिनोमिनेटर एट है। आई होप कि आप डिनोमिनेटर को सेम करना समझ गए होंगे। एक और बात देखिए, जैसे मैं बोलूँ कि वन बाई माइनस सेवन है, अब इसका आ जाएगा कि write a rational number Write a rational number equivalent to its, या फिर आएगा write a rational number whose denominator is seven by this rational number, यानी कि इसी रेशनल नंबर से आपको एक ऐसा रेशनल नंबर बताना है जिसका डिनोमिनेटर सेवन है। तो देखिए आपका डिनोमिनेटर में कितना है, माइनस सेवन है। इसकी वैल्यू प्लस बनाने के लिए, पॉजिटिव बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे माइनस से मल्टीप्लाई कर दिए माइनस वन से, तो जिस नंबर से नीचे मल्टीप्लाई किए आप उसी नंबर से ऊपर भी मल्टीप्लाई किए, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करिए माइनस से, तो क्या हो जाएगा माइनस वन बाई सेवन। तो देखिए इसका डिनोमिनेटर क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। तो डिनोमिनेटर को पॉजिटिव करने के लिए क्या करेंगे, नीचे माइनस वन से मल्टीप्लाई करिए और ऊपर भी करिए। उसी तरह से डिनोमिनेटर को नेगेटिव बनाना होगा तो करेंगे। आई होप कि आपको प्रॉपर्टी वन और प्रॉपर्टी टू समझ गया आ गई होगी और इसके ऊपर बेस्ड आपको क्वेश्चंस भी आ गए होंगे। तो चलिए एक बार बात कर लेते हैं, यहाँ पे इक्विवेलेंट रेशनल नंबर की बात कर रहे थे तो इक्विवेलेंट रेशनल नंबर के एक बारे में भी बात कर लेते हैं कि इक्विवेलेंट रेशनल नंबर कैसे निकालेंगे। चलिए बात करते हैं इक्विवेलेंट रेशनल नंबर, यानी कि इक्विवेलेंट रेशनल नंबर कैसे बात पता करेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई रेशनल नंबर लिखा है टू बाई थ्री और हमें कह दिया जाए कि find three equivalent rational number to this, यानी कि टू बाई थ्री का कोई भी तीन इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बताना है। तो आप कैसे बताएंगे, तो क्या करिए आप इसका इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बताना है तो आप टू बाई थ्री में क्या करिए कि एक बार ऊपर टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो आप जिस नंबर से ऊपर मल्टीप्लाई किए हैं उसी नंबर से आप नीचे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्या आएगा फोर बाई सिक्स। ये क्या हुआ, ये पहला रेशनल नंबर, ये पहला इक्विवेलेंट हुआ। फिर दूसरा पता करने के लिए क्या करेंगे, टू बाई थ्री में क्या करिए कि आप ऊपर थ्री से मल्टीप्लाई करिए। तो जैसे ही आप ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, आपको नीचे भी थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो कितना आ जाएगा सिक्स बाई नाइन। तो एक दूसरी रेशनल नंबर पता चल गया, दूसरी इक्विवेलेंट रेशनल नंबर पता चल गया। फिर तीसरी बतानी है तो क्या करेंगे, टू बाई थ्री से थ्री में क्या करेंगे आप फोर से ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए और उसी नंबर से क्या करिए आप नीचे भी फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा एट बाई ट्वेल्व। तो ये कितना हो गया, तीन इक्विवेलेंट रेशनल नंबर पता चल गया। यानी कि जब भी आपको इक्विवेलेंट रेशनल नंबर पता करना हो तो आप जिस भी नंबर से ऊपर मल्टीप्लाई करें उसी नंबर से नीचे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए और ऐसे ऐसे तीन बार अलग अलग नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपको इक्विवेलेंट रेशनल नंबर पता चल जाएगा। आई होप कि आप इक्विवेलेंट रेशनल नंबर निकालना सीख गए होंगे। फिर एक और एग्जांपल लेकर आपको समझा देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए जैसे कि मैं लिखूं minus one by seven, minus one by seven के कोई भी तीन इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बताना है। तो इक्विवेलेंट रेशनल नंबर कैसे बताएंगे, तो आप कोई भी तीन नंबर्स अलग अलग नंबर लीजिए और तीनों क्या करिए, तीनों बार एक बार ऊपर नीचे सेम नंबर से मल्टीप्लाई करिए। जैसे माइनस वन बाई सेवन में क्या करिए, आप एक बार ऊपर टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए और नीचे भी क्या कर दीजिए टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये कितना आ जाएगा माइनस टू बाई फोर्टीन।
तो ये पहला इक्विवेलेंट रेशनल नंबर पता हुआ। फिर दूसरा पता करने के लिए क्या करेंगे, माइनस वन बाई सेवन में आप क्या करेंगे कि एक बार ऊपर थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए और एक बार नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा minus three by twenty one. तो ये दूसरा इक्विवेलेंट रेशनल नंबर पता हुआ। और तीसरा पता करने के लिए कोई तीसरी नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस वन बाई सेवन में क्या कर दीजिए आप, एक बार ऊपर फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए और एक बार नीचे फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो जो वैल्यू आएगी क्या आएगी, minus four by twenty eight. तो ये तीसरी इक्विवेलेंट रेशनल नंबर पता चल गई। तो आई होप कि आप इक्विवेलेंट रेशनल नंबर निकालना समझ गए होंगे। चलिए अब बात करते हैं कि स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, कि standard form of a rational number क्या होता है। देखिए मान लीजिए कि मैं यहाँ पे कोई भी नंबर लिखूँ forty by, forty by thirty, मैं बोलूँ कि क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो आप कैसे पहचानें कि ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है कि नहीं है। तो आप इसको पहचानने के लिए देखिए कि क्या फोर्टी और थर्टी का एच सी एफ वन है, यानी कि अगर मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एच सी एफ, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एच सी एफ अगर मैं वन है तब यह स्टैंडर्ड फॉर्म में है। तो देखिए फोर्टी और थर्टी का एच सी एफ निकालेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी और थर्टी का जो एच सी एफ आएगा वह टेन है। तो क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, बोलेंगे आप नहीं है। तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, तो आप सबसे पहले फोर्टी यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एच सी एफ निकालिए और उस, उसी एच सी एफ से एक बार न्यूमरेटर में डिवाइड करिए, एक बार क्या करेंगे, एक बार न्यूमरेटर में डिवाइड करेंगे और एक बार डिनोमिनेटर में डिवाइड करेंगे, तो कितना आ जाएगा, आ जाएगा यह four by three, four by three. तो ये क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म में, ये क्या है, यह स्टैंडर्ड फॉर्म में है। आई होप कि आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना समझ गए होंगे। फिर से एक एग्जांपल लेते हैं। देखिए मान लीजिए कोई नंबर लिखा गया है seventy by seventy by fifty, ऐसे कोई नंबर लिखा गया है, तो आप बताइए क्या यह स्टैंडर्ड फॉर्म में है। तो सबसे पहले आप क्या करिए, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एच सी एफ निकालिए। तो आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का जब एच सी एफ निकालेंगे तो सेवेंटी का और फिफ्टी का जो एच सी एफ आएगा, सेवेंटी और फिफ्टी का जो एच सी एफ आएगा टेन आएगा। तो अभी बताया कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एच सी एफ वन होना चाहिए, तभी इसको बोलेंगे कि रेस्ट स्टैंडर्ड फॉर्म में है। लेकिन इसका एच सी एफ तो टेन आ रहा है, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे कि इसके एच सी एफ से एक बार ऊपर डिवाइड करिए, यानी कि एक बार सेवेंटी में डिवाइड करिए टेन से और एक बार फिफ्टी में डिवाइड करिए किससे, टेन से। तो जो वैल्यू आएगी, जो रिजल्ट आएगा सेवन बाई फाइव, यह क्या होगा, यह स्टैंडर्ड फॉर्म में ही होगा। यानी कि स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, तो आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एच सी एफ निकालिए और उस एच सी एफ से एक बार ऊपर मल्टीप्लाई करो, एक बार नीचे मल्टीप्लाई करिए, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में वह कन्वर्ट हो जाएगा। आई होप कि आप स्टैंडर्ड फॉर्म भी समझ गए होंगे। आई होप कि आपको आज का ये वीडियो रेशनल नंबर का समझ में आया होगा। तो आगे वाली क्लास में हम बताएंगे कि रेशनल नंबर को नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, दो रेशनल नंबर्स के बीच में अगर हमें रेशनल नंबर बतानी है तो कैसे बताएंगे, और कंपैरिजन ऑफ rational number के बारे में आगे वाली क्लास में बात करेंगे। तो प्लीज़ उस वीडियो को भी देखना ना भूलिएगा। और यह आज की क्लास अगर मैं अच्छा लगा हुआ तो इसको ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।